नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel GS planet पर। आज हम 8 अगस्त 2021 की महत्वपूर्ण घटनाओं, उन पर संभावित प्रश्नों का अध्ययन करेंगे, उनको एनालिसिस करेंगे, डीप एनालिसिस करेंगे जैसा कि करते आए हैं। ठीक है, वीडियो अगर आपको सही में पसंद आती हो तो प्लीज़ शेयर कर दिया करें, सब्सक्राइब तो कर ही लें। हाँ, अगर पसंद आ रही है इतना कीमत तो चुका ही सकते हैं। फिलहाल शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। ठीक है, पहला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय प्राणी सर्वेक्षण के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पहली बार किसी महिला को इसका डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। देखते हैं, recently who has been appointed as director of zoological survey of India. तो किसे चुना, किसे अपॉइंट किया गया है? धृति बनर्जी को। किसे? धृति बनर्जी। और कुछ लोगों को लग रहा होगा ये क्या है भाई। देखिए क्या होता है कि जो हमारा जीव होता है, जीव को मतलब समझते हो, जीव जिसे ऑर्गेनिज्म बोलते हैं, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ऑर्गेनिज्म। ठीक है, इनके कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पर इनको पांच भागों में विभाजित किया गया है। सबसे पहले आता है मोनेरा ग्रुप। ठीक है, ये बायोलॉजी में आप लोग पढ़ते हो। मोनेरा में बैक्टीरिया वगैरह आते हैं, मतलब यू प्रोकैरियोटिक्स जितने आते हैं। ठीक है, दूसरा होता है प्रोटिस्टा ग्रुप। प्रोटिस्टा कौन सा होता है? प्रोटिस्टा में ए, एक कोशिकी आते हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म आते हैं, जैसे कि अमीबा, पैरामीशियम वगैरह। फिर तीसरा होता है फंजाई। फंजाई का मतलब क्या होता है? कवक, जो कि यूकैरियोट्स ही होते हैं, लेकिन ये भोजन के लिए किसी किसी पर किसी के अवशोषण पर निर्भर करते हैं। ये एब्जॉर्प्शन द्वारा अपना भोजन प्राप्त करते हैं। फिर होता है चौथा प्लांट। ठीक है, प्लांट मतलब पौधे जो कि अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। फिर होते हैं एनिमल। ठीक है, तो एनिमल जो कि भोजन के लिए पौधों पर या अन्य जीवों पर निर्भर करते हैं। तो पांच ग्रुप हैं। ठीक है, इनको हम इनको किंगडम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? किंगडम। और इसके वर्गीकरण को टैक्सोनॉमी कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चा? टैक्सोनॉमी। हिंदी में वे टैक्सोनॉमी, हिंदी में वर्गिकी बोलते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं टैक्सोनॉमी। तो एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि जीवों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से कहाँ किया जाता है, या जी, जीवों के वर्गीकरण के विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो टैक्सोनॉमी कहा जाता है, वर्गिकी विज्ञान कहा जाता है। ठीक है, और कुल कितने वर्ग में विभाजित है? मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई यानी कवक, प्लांट यानी कि वनस्पति और एनिमल यानी कि जंतु। तो पांच वर्ग में जंतुओं का मतलब पूरे जीवों का विभाजन हुआ है। अच्छा, टैक्सोनॉमी की खोज किसने की थी? टैक्सोनॉमी की खोज की थी कैरोलिस कैरोलस लीनियस ने की थी। किसने की थी? कैरोलस लीनियस ने की थी। ठीक है, तो ये पूछ लिया जाता है, आपको पता होना चाहिए। That's it. ये बायोलॉजी का बात था। तो जो प्लांट है और जो एनिमल है, ये दुनिया भर में इतने सारे प्लांट्स हैं, इतने सारे एनिमल हैं, तो इनकी यूटिलिटी, इनके कैरेक्टर आदि को स्टडी करने के लिए भारत में क्या किया था अंग्रेजों ने, डिपार्टमेंट्स बनाए थे, जिसे एक था botanical survey of India, botanical survey of India, ठीक है, बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या है, भार-, ये हिंदी में बोलेंगे इसे भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण, ठीक है, एक ये है। और दूसरा क्या है, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, यानी कि प्राणी, भारतीय प्राणी सर्वेक्षण, ठीक है। तो दो, ये क्या करता है जूलॉजिकल, ये जंतुओं का अध्ययन करता है, और बोटेनिकल क्या करता है, ये केवल वनस्पतियों का अध्ययन करता है, उनकी उपयोगिता, उनकी यूटिलिटीज़ यानी कि, ठीक है, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स, उनके लक्षण आदि का अध्ययन करता है। तो बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो स्थापना हुई थी वो ब्रिटिशों ने की थी 1890 में। कब की थी? 1890 में। और उसके बाद जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के उन्होंने स्थापना की थी 1916 में। तब से ये चलता आ रहा है, अपना रिसर्च करता है। तो पहली बार ऐसा क्या हुआ है कि धृति बनर्जी जो कि महिला हैं, उनको जो है डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। क्या नियुक्त किया गया है बच्चा? डायरेक्टर। क्लियर है? तो एग्जाम में पूछ लिया जाएगा, ठीक है। तो ये भी है लिखा हुआ है कि जो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, जुलाई 1916 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। और इसका हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट है, दोनों का, बोटेनिकल का भी और जूलॉजिकल का, दोनों का दोनों हेडक्वार्टर कहाँ है भैया? कोलकाता में। कहाँ है? क्योंकि उस समय बंगाल से ही वो लोग क्या करते थे, अंग्रेज क्या करते थे, 1912 से पहले उनकी राजधानी कलकत्ता हुआ करती थी, तो कलकत्ता में ही सारा रिसर्च होता था, इसलिए कलकत्ता में ही बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया और जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है। तो थोड़ा सा लेक्चर बड़ा हो गया, थोड़ा सा ये पॉइंट देखो, पहले तो इनका पता होना चाहिए, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के निदेशक हैं। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? 1916 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ? कोलकाता में। इससे से मिलता जुलता है बोटेनिकल वाला, बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया, वो, वो कब स्थापित हुआ था? 1890 में, और उसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलकाता में, ठीक है। समझ में आया? क्लियर है? देख लीजिए, ये पूरा हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ट्रिफेड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अब कहेंगे, अब आप सोच रहे हो कि ये तो करंट का नहीं, नहीं बेटा करंट का ही है, लेकिन करंट के बैकग्राउंड से। ट्रिफेड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ट्रिफेड वॉज, ये व्हाट्स नहीं है, TRIFED was established in which year, ठीक है। तो कब इसकी स्थापना हुई थी? 1987 में। अब प्रश्न उठता है इसको क्वेश्चन क्यों डाला गया? ट्रिफेड अभी 34वां फाउंडेशन डे मना रहा है, twenty fourth foundation day. Foundation day का मतलब होता है बच्चा स्थापना दिवस, ठीक है। तो 34वां स्थापना दिवस मना रहा है, ठीक है। तो 34वां को घटा दोगे 2021 में तो कितना हो जाएगा? 1987। क्लियर है? तो ट्रिफेड ने मनाया। और देख लेते हैं उससे पहले कब मनाया, देखो 6 अगस्त, ये डेट भी याद रहना चाहिए। और दूसरी बात क्या, ट्रिफेड है क्या ये समझते हैं, तो इसका फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा, एग्जाम में इसका फुल फॉर्म कई बार पूछा गया है, tribal cooperative marketing federation of India. फिर से tribal cooperative marketing federation of India. सीधे सीधे क्या है, भारत में क्या है, बहुत सारी जनजातियां रहती हैं, ठीक है। और जनजातीय विशेषकर कहाँ रहती हैं, ये वनों में रहती हैं, ठीक है, ठीक है। कहाँ पे रहते हैं? वन यानी फॉरेस्ट में। तो फॉरेस्ट में ज़्यादातर क्या उनका व्यापार है वन उत्पाद का। वन उत्पाद मतलब फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स जो होते हैं, ठीक है, माइनर प्रोडक्ट्स भी होते हैं, मेजर प्रोडक्ट्स। मेजर प्रोडक्ट्स में क्या आते हैं भाई, पेड़ उड़ाते हैं, वो, वो तो उस काम नहीं थे, काम नहीं करते हैं। मैं माइनर प्रोडक्ट्स में क्या आते हैं, छाल आते हैं, यानी कि तने वगैरह, पत्तियाँ, उससे उस पर आधारित जो भी चीज़ें हैं तो वो अनुत्पाद होते हैं। तो इनसे क्या करते हैं, जनजाति विभिन्न प्रकार के कताई बुनाई या बम्बू इस तरह की चीज़ें बनाती रहती हैं, ठीक है। लेकिन क्या होता है, तो इनको मार्केट नहीं मिलता ना, इनको बेचने के लिए मार्केट नहीं, या इनके पास रिसर्च का नहीं होता, टीम नहीं होती, तो इनको असिस्ट करने के लिए आदिवासियों को व्यापारिक सहायता, उनको मार्केट उपलब्ध कराने के लिए ये tri-, tribal cooperative marketing federation of India का स्थापना 6 अगस्त 1987 में हुई थी। इसका उद्देश्य क्या है, ये हस्तशिल्प यानी हैंडीक्राफ्ट और गैर इमारती वनो वनोपज, गैर इमारती मतलब नॉन टिम्बर, समझ में आया? जैसे कि बताया कि वन के डोलची बना रही हैं, थैला बना रही है, इस तरह की चीज़ों को प्रमोट किया जाता है किसके द्वारा, ये ट्रिफेड के द्वारा। ट्रिफेड जनजातियों के विकास में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान निभाता है और इसका हेड जो क्या कहते हैं हेडक्वार्टर कहाँ है, नई दिल्ली में है। और सबसे बड़ी बात स्थापना कब होती है, 1987 में, ठीक है। तो इससे रिलेटेड जब भी कोई क्वेश्चन आएगा तो ध्यान दीजिए कि ये ट्राइबल वेलफेयर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करता है, ठीक है, समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। ये पूरा है कि ट्राइफेड की स्थापना कब हुई थी, देख लीजिए, वो सब हिंदी में है पूरा, अच्छा अच्छा बात लिखा हुआ है, मेन यही है, ठीक है, ठीक। अच्छा, अगला क्वेश्चन, थर्ड थर्ड क्वेश्चन आज का, किस भारतीय राज्य या संघ शासित प्रदेश या संघ शासित प्रदेश ने अपनी माह ने पानी माह की शुरुआत की है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। विच स्टेट और यूनियन टेरिटरी रिसेंटली लॉन्च्ड पानी माह कैंपेन? क्या? पानी माह कैंपेन, तो वो कौन सा आंसर है? लद्दाख। लद्दाख ने क्या किया? पानी माह कैंपेन की शुरुआत की है। और देखते हैं क्यों की है, हिंदी में देख लेते हैं, ठीक है, इंग्लिश में है, चिंता मत करिए। लद्दाख ने पानी माह अभियान की शुरुआत की, उद्देश्य क्या है भैया? देखो, सरकार ने, कौन से, भारत सरकार ने क्या किया है, जल जीवन मिशन नाम का एक स्कीम लॉन्च किया है। आपको पता ही है, कई दिनों से हम लोग इसको पढ़ रहे हैं, जल जीवन मिशन, ठीक है। जल जीवन मिशन में अभी हमने क्या पढ़ा था, मेघालय में सोहरा, सोहरा जल आपूर्ति अभियान जो स्थापित मतलब चालू हुआ था, वो भी इसी अभियान का हिस्सा था। तो जल जीवन मिशन जो है कब शुरू हुआ था? तो जल जीवन मिशन शुरू हुआ था बच्चा 2019, और इसे कब तक लागू करना है, 2024। तो इन 5 वर्षों में क्या लक्ष्य है? लक्ष्य ये है बच्चा कि देश के सभी, देश के सभी घरों में नल से जल उपलब्ध कराना है, ठीक है, टैप कनेक्शन पहुंचाना है और शुद्ध पानी के साथ, ताकि वो पानी पिया जा सके, ड्रिंकेबल वाटर, ड्रिंकेबल वाटर पहुंचाएंगे और ऊपर से कहाँ कैसे पहुंचाएंगे, नल से, समझ में आ गया। तो ये मिशन है जल जीवन मिशन, ठीक है। तो जल जीवन मिशन के तहत केंद्र सरकार राज्य सरकारों को क्या कर रही है, हेल्प कर रही है। तो उसी जल जीवन मिशन को, उसके इम्प्लीमेंटेशन को, उसके क्रियान्वयन को गति देने के लिए, उसको और ज़्यादा मोटिवेट करने के लिए, और ज़्यादा स्पीड अप करने के लिए लद्दाख ने पानी माह अभियान की शुरुआत किया है। तो होपफुली कनेक्ट कर लिया होगा, ठीक है। तो क्यों, देखो यहाँ पर आप, आप इसको पढ़ लीजिएगा, पढ़ते हमको लगता है आप लोग पढ़ते नहीं हैं इस PDF को। जो हिंदी में हिंदी में पढ़ा करें, जो इंग्लिश में इंग्लिश में पढ़ा करें, इसीलिए देता हूँ, ठीक है। तो जितना इंपॉर्टेंट उतना देता हूँ, उतना पढ़ लोगे तो लेक्चर रिकॉल हो जाया करेगा। अब लद्दाख के बारे में जान लेते हैं बच्चा। लद्दाख जिसकी स्थापना कब हुई थी? 5 अगस्त 2019 में प्रधानमंत्री गृह मंत्री अमित शाह जी ने संसद में घोषणा की थी। जम्मू एंड कश्मीर एक राज्य हुआ करता था, इसका विभाजन कर दिया गया। जो बौद्ध क्षेत्र है वो लद्दाख हो गया और बाकी मुस्लिम और हिंदू जो क्षेत्र है वो जम्मू एंड कश्मीर हो गया। ये और दोनों को यूटी बना दिया गया है। यूटी मतलब यूनियन टेरिटरी, समझ में आया? लद्दाख की राजधानी क्या है? लेह। क्या है? लेह है इसकी राजधानी। और इसकी, इसके उप उपराज्यपाल कौन है? उपराज्यपाल आर के माथुर है। आर के माथुर, आर के माथुर। और यहाँ पर एक मात्र नेशनल पार्क है, उसका नाम है हेमिस, जो कि भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। कुछ लोगों को डाउट होगा यहाँ पर राज्यपाल क्यों नहीं होता, यहाँ पर राज्यपाल क्यों नहीं, यहाँ पर उपराज्यपाल क्यों होता है। देखिए जो यूनियन टेरिटरी होते हैं वो दो तरह के होते हैं। एक यूनियन टेरिटरी होती है जिसमें असेंबली होती है, क्या होती है बच्चा? असेंबली मतलब विधानसभा होती है। और एक नॉन असेंबली वाले होती हैं। जो नॉन असेंबली यानी कि बिना विधानसभा वाले यूनियन टेरिटरी होती है, वहाँ का जो प्रशासक होता है एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेटर कहलाता है। क्या कहलाता है? एडमिनिस्ट्रेटर। जैसे कि अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, तो यहाँ पर जो भी प्रशासक होता है वो एडमिनिस्ट्रेटर कहलाता है, उसकी भी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। और जो असेंबली वाले यूटी होते हैं उसका जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है वो एलजी कहलाता है। जैसे दिल्ली, पुदुचेरी, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, ये सब में विधानसभाएं हैं और साथ ही साथ ये यूनियन टेरिटरीज भी है। इसीलिए यहाँ पर क्या होता है? लेफ्टिनेंट गवर्नर, समझ में आया? उपराज्यपाल, क्लियर है। तो लद्दाख के उपराज्यपाल कौन है? आर के माथुर जी। जम्मू एंड कश्मीर का उपराज्यपाल कौन है? मनोज सिन्हा जी, ठीक है। और यहाँ पे हेमिस नेशनल पार्क है जो याद रहना चाहिए आपको। चौथा क्वेश्चन आज का, मांग देचू जल विद्युत परियोजना किस देश में? बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन और बार बार पूछा जाता है, ठीक है। Mangdechhu hydro power project is located in which country? तो ये भूटान पे है। कहाँ पर है? भूटान। अब प्रश्न उठता है क्यों इसको हमने उठाया है। देखिए, India assisted Mangdechhu hydro electric project in Bhutan gets Brunel medal, ठीक है। एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है इस प्रोजेक्ट को। प्रोजेक्ट का मतलब समझते हैं, बिजली बनाती है। कैसे बनाती है? देखिए, कोई भी जब लिखा रहता है हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का मतलब जल विद्युत परियोजना है। जल विद्युत परियोजना कैसे बनती है? पानी है, नदी बह रही है ऊंचे इलाकों से, जब वो डाउन स्ट्रीम पे आती है यानी नीचे बहने लगती है तो उसकी धार क्या हो जाती है? तेज होती है। फिर उसको क्या किया जाता है? एक डैम से कनेक्ट कर दिया जाता है और फिर डैम से बहुत तेज़ी से क्या होता है, वो फ्लो में बहा बहा दिया जाता है, फ्लो कर दिया जाता है। जब बहुत तेज़ी से बहता है तो नीचे क्या होता है, फोर्स बहुत ज़्यादा होता है, तो नीचे जो फोर्स है वहाँ पर एक पंखा लगा दिया जाता है जिसे टरबाइन बोलते हैं। ये टरबाइन बहुत तेज़ी से घूमने लगता है, किसके कारण, पानी के फोर्स से। और जब ये लगातार घूमता है तो यहाँ पर वोल्ट उत्पन्न होता है, विभव जिसे कहते हैं। जैसे ही यहाँ पर 220 वोल्ट पे पहुँच जाता है तो यहाँ से करंट उत्पन्न हो जाता है, बिजली उत्पन्न हो जाता है। समझ में आया? तो पानी के प्रवाह से बिजली उत्पन्न किया जाता है, उसी को हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट कहा जाता है, उसे ही जल विद्युत परियोजना कहा जाता है। ठीक है, जो ये मांगदेछू है इसे भारत ने असिस्ट किया है, मतलब है भूटान में, लेकिन इसे किसने असिस्ट किया, भारत ने। और ये दुनिया के सिविल इंजीनियरिंग का बेहतरीन उदाहरण है। ठीक है, इसीलिए इसको अवार्ड दिया गया है। क्लियर है, समझ में आया? तो ये चूंकि भारत ने इसे, भारत की सहायता से बनाया गया, इसलिए ज़्यादातर ये चर्चा में रहता है और ये एग्जाम्स में बहुत बार पूछा गया, पिछली बार कई एग्जाम में पूछा गया था। ठीक है, अब भूटान के बारे में बात कर लेते हैं। भूटान जिसकी राजधानी क्या है, थिम्पू। इस राजधानी थिम्पू है और इसके यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है, लोटे शेरिंग। कौन है, लोटे शेरिंग। और भूटान की करेंसी है भूटानीज एंगुलरम, एंगुल्ट्रम। ठीक है, एंगुल्ट्रम। ठीक है, ये इसका जो है करेंसी है। समझ में आ रहा है? अब भूटान की लोकेशन थोड़ा सा देख लेते हैं, ये, ये भी पूछ लिया जा सकता है। देखो क्या होता है, चीन और भारत के बीच में एक बफर स्टेट है। बफर स्टेट उसे कहा जाता है दो, दो देशों के बीच सीमा पर स्थित होता है। तो इधर चीन है और इधर भारत है। ठीक, समझ में आ गया। दूसरी तरफ देखते हैं कि इसके साथ कौन-कौन से भारतीय राज्य जो है सीमा बनाते हैं। ये एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। देखो इधर से सिक्किम है तो सिक्किम बना रहा है, इधर क्या है वेस्ट बंगाल है यानी पश्चिम बंगाल बना रहा है, इधर से असम बना रहा है और इधर से अरुणाचल प्रदेश। तो ये कुल मिला के ये चार देशों से, चार प्रदेशों से घिरा है और उत्तर में ये चीन, चीन से है। समझ में आ रहा है? तो भूटान चार भारतीय प्रदेशों से घिरा हुआ है, एक है अरुणाचल प्रदेश, एक है असम, एक है जो है वेस्ट बंगाल और एक है सिक्किम। आशिक हैं आप, इसे इस तरह से याद कर सकते हो, आशिक हैं आप। ठीक है, तो आशिक से आ से असम, सिख से सिक्किम, आ से अरुणाचल प्रदेश, पा से पश्चिम बंगाल। ठीक है, समझ में आ गया। तो ये था आपका भूटान। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, आज का अंतिम क्वेश्चन जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? National handloom day is observed on which day? ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। ठीक है, तो ये बच्चा ये प्रत्येक 7 अगस्त को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? Every seven August is observed as handloom day. ठीक है, हैंडलूम का मतलब समझते हैं? नहीं समझते तो क्या समझते हो? ठीक है, हैंडलूम का मतलब होता है, हथकरघा का मतलब होता है हाथ से बनाए गए वस्तु। ठीक है, हाथ का इस्तेमाल करें, जैसे कताई बुनाई करके आप कुछ चटाई वगैरह बना लेते हैं, साड़ी वगैरह के, के अंदर डिजाइन जो बनाई जाती है, ये सब हाथ से बिना मशीन के प्रयोग के जो कपड़ों पर डिजाइन किया जाता है वो हथकरघा उद्योग यानी हैंडलूम हैंडलूम इंडस्ट्री कहलाता है। ये माइक एक, एक तरह से लघु उद्योग होते हैं, कुटीर उद्योग होते हैं, क्योंकि बहुत छोटे पैमाने पर होते हैं, ठीक है। तो उनको प्रमोट करने के लिए हैंडलूम डे मनाया जाता है। अब इसके इतिहास के बारे में और जान लेते हैं। तो सबसे पहली बात, नेशनल हैंडलूम डे पहली बार कब मनाया गया था? तो ये 2015 में मनाया गया था। कब मनाया गया था? 2015 में। उद्देश्य क्या है समझ में आई गया। उद्देश्य क्या है कि देश के अंदर हैंडलूम इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा प्रमोट करना है। लेकिन इसका अपना इतिहास है, क्यों 7 अगस्त को ही मनाया जाता है। तो इसको लेकर जो है इतिहास ये है कि आज से लगभग सौ, सौ एक सौ बीस साल पहले क्या हुआ था, 1905, 7 अगस्त 1905 को क्या हुआ था, भारत में एक बहुत बड़ा जन आंदोलन स्टार्ट हुआ था जिसे स्वदेशी आंदोलन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वदेशी आंदोलन। तो एग्जाम में इतिहास में ये प्रश्न कई बार पूछा गया है कि स्वदेशी मूवमेंट, इंग्लिश में बोलते हैं Swadeshi movement was started in which year? 1905, 7 अगस्त को स्टार्ट हुआ था। इसे स्वराज आंदोलन भी कहा जाता है और इसका नेतृत्व तीन नेताओं ने किया था, तीन कांग्रेसी नेताओं ने, लाल बाल पाल। क्या? लाल बाल पाल जो कि उग्रवादी नेता थे, लाल बाल और पाल, इसका मतलब क्या हुआ? लाल से लाला लाजपत राय, बाल से बाल गंगाधर तिलक और पाल से विपिन चंद्र पाल। ये तीन प्रमुख नेताओं के नेतृत्व में स्वदेशी या स्वराज आंदोलन चालू हुआ था। प्रश्न उठता है क्यों 1905 चालू हुआ था? हुआ यह था कि लॉर्ड कर्जन क्या हुआ करते थे, भारत के वायसराय हुआ करते थे, ठीक है, उस समय। और उन्होंने 1905 में एक निर्णय लिया बंगाल के विभाजन का, समझ में आया? तो आज जो बांग्लादेश है और पश्चिम बंगाल है वो कभी संयुक्त बंगाल हुआ करता था, समझ में आया? तो जो बंगाल हुआ करता था इसका विभाजन कर दिया गया है, ठीक है, एक पूर्वी बंगाल और एक पश्चिम बंगाल। वही जो पश्चिम बंगाल आज जो भारत के पास है वो पश्चिम बंगाल कहलाया और जो पूर्वी वाला बंगाल था वो क्या हो गया, वो पाकिस्तान को दे दिया गया था और बाद में 16 दिसंबर 1971 में वहाँ बांग्लादेश स्थापित हो गया, समझ में आया? तो पूर्वी वाला जो था वो मुस्लिम मेजोरिटी था और पश्चिम वाला हिंदी मेजोरिटी था, हिंदू मेजोरिटी था। तो धर्म के आधार पर ये विभाजन हुआ था, इसीलिए कहा जाता है भारत में सांप्रदायिकता की शुरुआत यहीं से हुई थी, कम्युनलिज्म की शुरुआत हुई थी, हिंदू और मुसलमान के आधार पर चीज़ें बंटनी शुरू हो गई थी, ठीक है। और तब से लेकर आज तक ये विभाजन चालू है, कम या ज़्यादा प्रभाव में, ठीक है। तो एग्जाम में पूछ लिया जाता है बंगाल विभाजन कब हुआ था, तो 1905 में हुआ था। किसने किया था? लॉर्ड कर्जन ने किया था। इसके जवाब में भारतीय नेताओं ने क्या किया था, स्वदेशी या स्वराज आंदोलन शुरू किया था। समझ में आया? ये रहा स्वराज आंदोलन। तो उसी को कमेमोरेट करते हुए, उसी को फिर से जीवित करते हुए 2015 7 अगस्त में नरेंद्र मोदी जी ने निर्णय लिया कि हथकरघा को क्या किया जाए, हथकरघा को प्रमोट करने के लिए एक इसको दिवस मनाया जाए। समझ में? अब प्रश्न उठता है कि अगर वो हथकरघा वाला मामला है तो उसका स्वदेशी आंदोलन से क्या लेना देना। देखो क्या हुआ था, भारतीय नेताओं ने निर्णय लिया था कि जो स्वदेशी है, अपना प्रोडक्ट है, उसको क्या करेंगे, प्रमोट करेंगे, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करेंगे, फॉरेन गुड्स को क्या करेंगे, बायकॉट करेंगे और उसके स्थान पर स्वदेशी का इस्तेमाल करेंगे, मतलब कोलगेट मंजन के स्थान पर पतंजलि का मंजन करेंगे। समझ में आया? अरे उस समय नहीं था, मतलब भारतीय उत्पादों को प्रमोट करेंगे, ठीक है।
क्लियर है, समझ में आ गया होगा। तो आज पांच क्वेश्चन हमने पढ़े। कुछ अगर कहीं कोई डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और साथ ही साथ लेक्चर को जो है ध्यान से सुनिए और प्रमोट कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। कहीं कोई डाउट हो तो ज़रूर पूछिए। PDF आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बच्चा आप लोग डिस्क्रिप्शन नहीं ढूंढ पाते क्या? डिस्क्रिप्शन मतलब जहाँ लेक्चर का विवरण शुरुआत में वीडियो के जस्ट नीचे जो लिखा रहता है उसको क्लिक करोगे ना तो नीचे आएगा तो एक link मिलेगा आपको, तो जो link नीला नीला मिलेगा उसी को क्लिक कर दोगे तो PDF आपको मिल जाया करेगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू ऑल।